छत्तीसगढ़ राज्य बीज एवं कृषि विकास निगम रायपुर द्वारा वितरित किसानों को मिनी राइस मिल, मिनी दाल मिल व मिनी ऑयल मिल, चना मुर्रा मशीन, रोपा मशीन किसानों के लिए आय का जरिया बना हुआ है। कृषि प्रधान भारत देश के धान का कटोरा कहे जाने वाले छत्तीसगढ़ के अधिकतर किसानों का आय अर्जन का स्रोत कृषि कार्य है। इसी कड़ी में एक कदम आगे बढ़कर कृषि विभाग के द्वारा ये योजना संचालित किया जा रहा है, जिससे किसान आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर तो बन ही रहे हैं। यह उनके आय का एक बड़ा जरिया बन गया है, जिसके चलते कुछ हद तक पलायन या बेरोजगारी जैसी भी दूर हुई है। किसानों को इसके लिए न तो कारखाना लगाने की जरूरत है और न ही किसी तरह की कर्मचारी की जरूरत है। यह एक तरह का लघु उद्योग है जिसे घर में ही संचालित किया जा रहा है। सबसे बड़ी बात, इन मशीनों को संचालित करने में कोई भारी भरकम बिल भी नहीं आता। विभाग के अधिकारियों ने बताया कि छत्तीसगढ़ राज्य बीज एवं कृषि विकास निगम रायपुर द्वारा चेम्स प्रणाली योजना के अंतर्गत छत्तीसगढ़ के विभिन्न किसानों को ग्रीन स्वदेश कंपनी के मिनी राइस मिल, मिनी दाल मिल, मिनी ऑयल मिल, चना मुर्रा मशीन, रोपा लगाने वाली मशीन वर्ष 2022-2023 में प्रदाय किया गया है। यही वजह है कि इस योजना को लेकर किसानों में भारी उत्साहित नजर आ रहे हैं और आर्थिक रूप से मजबूत भी हो रहे हैं। मुंगेली से नीलकमल सिंह ठाकुर की रिपोर्ट।
अच्छा, ये जो ग्रीन स्वदेश कंपनी के मिनी राइस मिल है, एमा भैया मन आप ला का का करके दिखाइस हे?
हम्म। धान कूट के देखई से, चावल ला पीस के देखई से।
हम्म।
हाँ।
त ये मशीन कैसे लगिस हे?
मशीन बहुत अच्छा है।
तो अभी धान कूट के दिखाइस त धान चावल टूटथे थोड़े?
नहीं टूटा है, बहुत अच्छा से निकलते हैं।
बहुत अच्छा से निकलथे।
हम्म।
आटा बारीक निकलथे?
एकदम मस्त है।
अच्छा, त ये मशीन से आप मन संतुष्ट हो?
बहुत अच्छा संतुष्ट हूँ, बहुत अच्छा है।
अच्छा अच्छा, ठीक भैया, धन्यवाद।
रायपुर बीज निगम के अनुदान से मिले है।
अच्छा, तो ये मशीन में का करे बर ले हो?
ये मशीन में धान कूटना है, मतलब आटा पीसना है, देखा वाले हैं अपन।
हम्म। अच्छा, अपन रोजगार बर मशीन ले ले हो, है ना?
अपन रोजगार सहायक बोले हैं। हाँ।
ठीक है, का मशीन है?
ये green green Swadeshi mini rice mill.
अच्छा, ग्रीन स्वदेश कंपनी के मिनी राइस मिल है।
हाँ।
अच्छा, ठीक।
के साधन बनाए।
मोर नाम कुशल राम साहू है। मैं ग्राम खैरवार, तहसील मुंगेली, जिला मुंगेली के निवासी हूँ। और मोला बीज निगम रायपुर द्वारा दाल मिल और तेल मिल मिले है।
क्या फ़ायदा हो रहा है इससे आपको? कोई जो है रोज़गार मूलक ये साधन बन पाया?
हाँ फ़ायदा हो हाँ मिलत ना फ़ायदा मिलत हवय कि दाल पिसाई होथे एमा अउ तेल निकालथन एकर से आर्थिक स्थिति भी थोड़ा मज़बूत होथे। आय के स्रोत भी बनत हे।
हम्म। कितने दिन से काम कर रहे हो इसमें और क्या क्या
एला तो पिछले साल मिले मोला बीज निगम रायपुर ले एक साल हो गए लगभग।
अब तक कितनी कमाई हो गई?
अब का है एक दो हज़ार रुपये महीना बन जाथे।
हम्म। यानी घर बैठे पार्ट टाइम में आपका
हाँ पार्ट टाइम।
घर परिवार वाले सब लोग
दाल मिल पड़े है।
हम्म।
तिहत्तर हज़ार दाल मिल पड़े है और अट्ठारह हज़ार तेल मिल।
हम्म। यानी कि शासन से आपको अनुदान भी मिला है।
हाँ शासन के द्वारा मिले हैं अनुदान में।
ठीक।
हम लोग पहले चार किलोमीटर मुंगेली पेराने के लिए जाते थे तेल। आज गाँव में सुविधा हो गया है कि कई रात में दिन में हम कितनों समय हम पेरवा सकते हैं तेल, जिससे हमको अच्छे लग लगता है।
तो जैसे आप मार्केट से आपको फ़ायदा?
अब ये अपना ओरिजिनल तेल रहता है। हाँ सीधा सीधा देखने को मिलता है, वो उस डिब्बे में आता है क्या पैक है कैसे है उसको हमको जानकारी नहीं रहता उससे। ये अपने आँखों से देखकर हम अपने घरों का जो फ़सल उसको पेरवा सकते हैं।
और राशि की बात की जाए तो जैसे मार्केट
अब घर में पेरवाते हैं उससे होता है क्या है उसका जो निकलता है उसको जानवर को खिलाने के लिए काम आ जाता है और तेल अपना उपयोग आ जाता है जिससे दस गुना आय बढ़ जाता है।
ठीक।
दाल मिल पड़े है।
हम्म।
तिहत्तर हज़ार दाल मिल पड़े है और अट्ठारह हज़ार तेल मिल।
यानी कि शासन से आपको अनुदान भी मिला है।
हाँ शासन के द्वारा मिले हैं अनुदान में।
ठीक।
हो रहा है सुविधा
आ, हमारे विभाग बीज निगम द्वारा चैम्प्स करके एक योजना संचालित की जाती है जिसमें मुख्यालय और शासन से जो लक्ष्य आते हैं उसके हिसाब से हम यहाँ अपने जिला कार्यालय में किसानों का पंजीयन करते हैं फिर उनको सामग्री प्रदाय कराते हैं। इस चैम्प्स प्रमाणी प्रणाली में हमको डायरेक्ट कभी कभी कृषि विभाग से भी ऑर्डर आते हैं जिसकी हम प्रदायगी करते हैं। तो इसके द्वारा हमको हमको अभी हमने mini rice mill roaster machine इत्यादि किसानों को प्रदाय किए हैं जो किसान उसको अच्छे से चला रहे हैं। अभी तक उस संबंध में कोई शिकायत प्राप्त नहीं हुई है।
क्या है?
ये एक चैम्प्स का सॉफ्टवेयर आता है उसमें उनको पंजीयन कराना रहता है। उसके लिए उनको अपना जो भी रहता है अपना बी वन खसरा पर्ची इसका लेके आना रहता है और वो मशीनरी वाइज अलग अलग रहती है। जैसे ट्रैक्टर की सब्सिडी अलग होती है, थ्रेशर की अलग होती है या अलग यंत्र की अलग अलग रहती है। S T S C O B C general इसकी भी छूट सब्सिडी अमाउंट अलग अलग होता है।